नमस्कार, हमारे यूट्यूब चैनल रसोई रूम में आपका फिर से स्वागत है। आज मैं भरवा बैंगन के रेसिपी लेके आई हूँ, जो बनाने में बहुत आसान है और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। एक बार ज़रूर आप भी बनाइए और खाइए और देखिए कितना सुंदर देखने में लग रहा, तो खाने में कितना टेस्टी लगेगा। और इसके लिए क्या क्या सामग्री चाहिए ये मैं आपको दिखाती हूँ और कैसे बनता है ये भी आपको स्टेप बाय स्टेप बताती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं कैसे बनता है। भरवा बैंगन बनाने के लिए बिल्कुल छोटे साइज के बैंगन लेनी चाहिए। इसको हम लेके बिल्कुल साफ कर लिए हैं। आइए हम लिए हैं दो प्याज, आधा टुकड़ा अदरक के, दो हरी मिर्च, आधा कली लहसुन के। इसका हम पेस्ट बना लेंगे। फोरन के लिए है एक चम्मच साबुत जीरे, सरसों लिए हैं एक चम्मच, एक चम्मच हम मेथी लिए हैं, दो लाल मिर्च लिए हैं, हींग लिए हैं दो चिटकी। इसका हम फोरन लगाएंगे। तलने के लिए तेल लिए हैं, स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, आधा चम्मच गरम मसाला लिए हैं, एक चम्मच आमचूर पाउडर लिए हैं, और एक चम्मच हम धनिया पाउडर लिए हैं, छोटी चम्मच से एक चम्मच हल्दी लिए हैं, कश्मीरी मिर्च लिए हैं आधा छोटी चम्मच। तो चलिए कैसे बैगन को आगे काटते हैं ये आपको हम दिखाते हैं। सबसे पहले हम बैगन को डंठल को नहीं काटेंगे, आगे के तरफ से हम बैगन को ऐसे करके चार भाग लगाएंगे। इसमें बीच से देखिए ऐसे करके हम चार भाग लगाएंगे अपने बैगन को। इस तरह से बैगन को काटने से मसाले भी अंदर चले जाते हैं और दिख जाएंगे कि कीड़ा तो नहीं है हमारे बैगन में। इसी तरह हम सारे बैगन को काटेंगे आगे के तरफ से। ध्यान रहे कि हमारे बैगन में डंठल जुड़ा हो और डंठल रख के ही सब्जी बनाएं। देखिए ये भी हमारा बैगन अच्छा दिख रहा। इसी तरह हम सारे बैगन को काट लेंगे। फिर आपको सारे बैगन को काट के आपको दिखाते हैं। कढ़ाई गरम करने के लिए रख दिए हैं। जो तेल लिए थे इसको डाल देते हैं गरम होने के लिए। सारे बैगन को हमने काट के तैयार कर लिया है। अब अपने तेल में फ्राई करेंगे। तेल हमारा गरम हो गया है। इसी में अपना जो बैगन लिए थे इसको डालेंगे।
हमारे बैंगन फ्राई होने में कम से कम पंद्रह मिनट लगेगा। को ढक के फ्राई करेंगे। जो हमें अदरक लिए थे इसको मिक्सी में हम ग्राइंड कर लेंगे, सारे को मिक्स करके। जो मिर्च लिए थे इसको भी डाल देंगे, जो लहसुन लिए थे इसको भी डालेंगे, जो प्याज था हमारा इसको भी डाल लेंगे। सारे को ग्राइंड कर लेंगे मिक्सी में। ग्राइंड करने में दो चम्मच पानी भी डालूंगी। अब हमने पेस्ट तैयार कर लिया है। पाँच मिनट हो गए हैं। अब इसको हम ढक्कन हटा के एक बार पलट देंगे। देखिए, फिर से इसको पाँच मिनट के लिए ढक देंगे। आंच बिल्कुल मीडियम होनी चाहिए। पाँच मिनट फिर से हो गए हैं। ढक्कन के हटा के फिर से इसको पलट देंगे। फिर से पाँच मिनट के लिए इसको ढक देंगे। से हमारा पाँच मिनट हो गए हैं, सारे मिल के पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब देख लेते हैं हमारा बैगन हुआ है या नहीं। हमारा बैगन फ्राई हो गया है। अब बैगन को हम एक प्याले में निकाल लेंगे। अब इसी तेल में हींग जो लिए थे इसको हम डाल देंगे। जो जीरा लिए थे इसको भी डाल देंगे। जो राई लिए थे इसको भी डाल देंगे। जो मिर्च और मेथी लिए थे इसको भी डाल देंगे। इसको सुनहरा होने तक भून लेंगे। हमारा ये सुनहरा हो गया है। जो पेस्ट बनाए थे इसको डाल देंगे। इसको हम एक मिनट तक पकाएंगे। पेस्ट को अपना बराबर चलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे से पकड़ने लगेगा। आंच मीडियम ही रखें। हमारा पेस्ट अब ये पक गया है। इसमें जो धनिया पाउडर लिए थे इसको डाल देंगे। जो हल्दी पाउडर लिए थे इसको भी डाल देंगे। जो आमचूर पाउडर लिए थे इसको भी डाल देंगे। जो लाल मिर्च पाउडर लिए थे कश्मीरी, इसको भी डाल देंगे। इसको तेल छोड़ने तक पकाएंगे और बराबर चलाते रहेंगे। मसाला हमारा ये पक गया है। इसमें जो बैगन भुने थे इसको डाल देंगे। इसमें अब स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। छोटी कटोरी से पानी डाल देंगे। इसको अच्छी तरीका से मिक्स करेंगे। ये हमारा bharwa baingan पाँच मिनट में बन के तैयार हो जाएगा। ढक्कन से ढक देती हूँ पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट हो गए हैं हमारा सब्जी। अब फ्लेम को बंद कर देंगे। और जो गरम मसाला लिए थे इसको डाल देंगे। गरम मसाला को अच्छी तरीके से मिला देंगे। अब इसको हम एक बाउल में निकाल लेंगे। देखिए हमारा बैगन कितना अच्छा बन के तैयार हो गया है। इसी तरह हम सारे बैगन को निकाल लेंगे। देखिए हमारा ये bharwa baingan कितना अच्छा बन के तैयार हो गया है।
अगर हमारी ये भरवा बैंगन के रेसिपी आपको पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.